आज के इस चुनावी सभा में उपस्थित हमारे सीनियर लीडर श्री Sharad Pawar जी, Arvind Kejriwal जी, Uddhav Thackeray जी और इस मंच पे बैठे हुए सभी नेतागण और यहाँ पर जो पधारे हुए मेरे भाइयों, बहनों, नमा पूरे नौजवान साथियों और मीडिया के मेरे दोस्तों, अब जो अब तक तो भाषण सभी का आपने सुना, Sharad Pawar जी बात किए, Uddhav Thackeray जी बात किए, Arvind Kejriwal जी ने बात किया, सभी ने बात करने के बाद मैं समझता हूँ मेरे लिए कुछ नहीं बचा आपको कहने के लिए। ऐसा तो कहने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन अब ये ऐसा हुआ, Uddhav Thackeray जी साहब ये बफे सिस्टम बना दिए और बफे सिस्टम में क्या होता है, जो पहले बोलते हैं, पहले जो खाते हैं उनको अच्छा भोजन मिलता है, जो बाद में बोलते हैं उनको ढूंढना पड़ता कहाँ क्या है। तो ये जो है, आज मैं हमारे Uddhav Thackeray साहब का और शरद पवार शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने और हमारे नाना पटोले जी, ये सब पार्टी के लोग मिलके और गठबंधन के ओर से ये बहुत बड़ी सभा यहाँ हो रही। महाराष्ट्र में इतनी बड़ी सभा यहाँ पर पहली बार हो रही है और ये शक्ति प्रदर्शन है, ऐसा मैं कहूँगा। आप सभी का जोश और उत्साह देखकर मैं समझ गया हूं कि आप लोगों ने नॉर्थ सेंट्रल मुंबई सीट से हमारे Congress पार्टी की उम्मीदवार वर्षा गायकवाड़ को भारी मतों से आप विजयी बनाएंगे। आप सब उनको जानते हैं और वो भी आपको जानती है और बहुत से काम उन्होंने मिनिस्टर के नाते भी किया और ऑर्गेनाइजेशन में भी हमारे पार्टी के ओर से बहुत से काम उन्होंने यहाँ पर की। तो मेरा कहना यही है, जो लोग काम करते हैं उनको आप लोग सपोर्ट करना चाहिए।
ये तो भूमि, जैसा वक्ता ने कहा, ये भूमि है महाराष्ट्र छत्रपति शिवाजी महाराज की जमीन है और ये महात्मा ज्योतिबा फुले की है, सावित्रीबाई फुले की है, संत ज्ञानेश्वर, संत नामदेव, संत तुकाराम, तुकड़े महाराज, ऐसे कई संत इस धरती पे महाराष्ट्र में पैदा हुए और सामाजिक न्याय के लिए उन्होंने लड़ा। सबसे महान नायक डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर की ये धरती है, उन्हीं के वजह से आज हम कुछ रिजर्वेशन पाए हैं या सब कुछ जो बुनियादी हक हमको जो मिले हैं ये उन्हीं के वजह से मिले हैं। बहुत से लोग बहुत कुछ बात करते हैं, अगर महाराष्ट्र में पूना पैक्ट अगर नहीं होता आज आपको कोई रिजर्वेशन नहीं मिलता। ये रिजर्वेशन वहां से शुरू होगा जब बाबा साहब अंबेडकर महात्मा गांधी जी के बीच जो एक एग्रीमेंट हुआ वो वैसा ही चलते चलते आया और कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली में भी रिजर्वेशन उसको लागू किया गया। यह ऐसी भूमि है जो जिसको ये लिमिट नहीं है, मेरा महाराष्ट्र, मेरे लोग, मेरे लीडर नहीं है। ये महाराष्ट्र छोड़ के दिल्ली तक, पंजाब तक, जम्मू कश्मीर तक इन नेताओं का नाम है। महात्मा फुले सिर्फ महाराष्ट्र के लिए ही नहीं है, महात्मा फुले कन्याकुमारी से कश्मीर तक उनको फोटो लगती है। बाबा साहब अंबेडकर सिर्फ मुंबई के नहीं, लेकिन उनको फोटो हर जगह लगती है। केजरीवाला अपने बाजू में लगा के बैठता है। मैं ये कहीं को क्यों कह रहा हूं कि यहाँ के जो लीडर्स हैं, संत हैं, वो सारे लोग पूरी समाज का, पूरे देश का और समाज के बारे में सोचने वाले महापुरुष यहाँ पर हुए, इसीलिए मैं उन सबको नमन करता हूं। और एक बात मैं आपके सामने कहना चाहता हूं कि मोदी जी हर जगह कुछ ना कुछ बोलकर वो अपना ज्ञान बोलो अज्ञान बोलो क्या है मुझे समझ में नहीं आता, वो प्रदर्शन करते हैं और कहते हैं, रोते हैं। मैं अहमदाबाद गया था, अहमदाबाद में उनकी एक रैली चल रही थी, हमारी एक रैली दूसरे जगह थी। उन्होंने वहां पर भाषण किया।
बहनों, आप सोचिए, अगर Congress की गठबंधन सरकार बनेगी तो आपके पास दो एकड़ जमीन है तो एक एकड़ वो मुसलमानों को देंगे। और उन्होंने ये भी कहा, आपके घर में जो सोना चांदी जो कुछ भी है उसका एक्सरे करके बाहर लाकर बंटवारा करेंगे। एक प्राइम मिनिस्टर बोलता है। और दूसरा यहां तक भी बोला, मुझे और भी हंसी आई, अगर आपके पास दो भैंस हैं, एक भैंस उन्होंने मुसलमान को देंगे, ये उन्होंने कहा। आप पढ़े होंगे, आप देखे होंगे। ऐसे मैं समझा प्राइम मिनिस्टर हमेशा एक स्टेट्समैन के तरफ रह के बात करते हैं और उस ढंग से ही बात करते हैं। लेकिन यहां तो प्राइम मिनिस्टर ऐसे हैं, जमीन से लेकर भैंस तक बंटवारा करने की बात करते हैं। और उन्होंने ये भी बात किया कि मोदी सबको लेके चलता है, जिस दिन मैं मुसलमानों के खिलाफ बोलूंगा उसी दिन मैं राजकीय से निवृत्त हो जाऊंगा बोले। लेकिन बोल रहे रोज उन्होंने ही बोल रहे और झगड़ा उन्होंने ही लगा रहे, आपस में हमारे जो झगड़े करा रहे वो उन्होंने ही करा रहे। और उनका खास मकसद ये है, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स, आदिवासी, गरीब, पिछड़े, इन लोगों को आर्थिक दृष्टि से मजबूत नहीं करना चाहते, इनको पिछड़े का पिछड़े रखना चाहते हैं, इनको रिजर्वेशन नहीं देना चाहते। देखिए, तीस लाख वैकेंसीज सरकार में खाली है, सेंट्रल गवर्नमेंट में, क्यों नहीं भर्ती कर रहे? वो सैंक्शन पोस्ट है और उसमें वो भर्ती करना नहीं चाहते। तीस लाख में कम से कम पंद्रह लाख एस सी एस टी को मिलता है और बाकी के पचास परसेंट अलग लोगों को मिलता है। ये सब इतना रहने के बावजूद भी वो एम्प्लॉयमेंट के तरफ ध्यान नहीं दे रहे, रोजगार के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे, महंगाई के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे। वो हमेशा सिर्फ बात अगर करते हैं, छोटे मोटे बात करके कहते हैं कि मैंने बहुत कुछ किया, तुमने क्या किया। खासकर हमारे को बोलते रहते हैं, सत्तर साल में Congress ने क्या किया।
अब बात बात में अब इधर इधर 55 साल बोल रहे हैं। हम कुछ नहीं करे होते, इस देश में संविधान अगर बचाए नहीं रख सकते, लोकतंत्र को अगर बचाया नहीं रख सकते, तो मोदी जी आप इस देश के प्राइम मिनिस्टर कभी भी नहीं बन सकते थे। हमने उसको सुरक्षित रखा, हमने जनतंत्र को सुरक्षित रखा, इसीलिए शाह और आप उस गद्दी पे बैठे हो। और हर चीज को मोदी है तो मुमकिन है, मोदी की गारंटी, उसका उल्लेख भी हमारे Uddhav Thackeray जी ने किया। मोदी की गारंटी क्या है? मोदी की गारंटी यह है झूठ बोलना। पंद्रह पंद्रह लाख रुपए देने का वायदा किया, काला धन लाकर दिया उसने, दिया, मिला उसको? नहीं मिला आपको। तो प्राइम मिनिस्टर झूठ बोल रहे हैं या सच बोल रहे हैं? उन्होंने कहा 2 करोड़ नौकरियां हर साल दूंगा, दिया उन्होंने? नहीं दिया। ये भी झूठ है ना। फिर उन्होंने ये भी कहा हमारे किसानों की आमदनी मैं दुप्पट करूंगा, दुप्पट हो गई किसानों की आमदनी? नहीं हुआ। तो इतना झूठ बोलने वाला प्राइम मिनिस्टर अगर किसी देश में है तो भारत में है, वो हिंदुस्तान में है, वो है मोदी जी। इसीलिए मैं उनको कहता हूं झूठ बोलते ही रहते हैं सुबह शाम तक। उसीलिए मैं उनको ये कहता हूं आप झूठों के सरदार हैं, आप झूठों के सरदार हो, सबको झूठ बोलते हो और देश को फंसा रहे हो। और आपके जमाने में जब 2014 शरद पवार जी और हम एक ही कैबिनेट में थे, उस वक्त पेट्रोल का दाम 66 रुपीस था, आज 104 रुपए 2024 में। तो कौन सी गवर्नमेंट अच्छी थी आप बोलिए? 66, 66 रुपए को पेट्रोल देने वाली गवर्नमेंट क्या 104 रुपए देने वाली, सॉरी 1004, उसके बाद में ये सॉरी 104। डीजल की कीमत 52 रुपए, अब है 92 रुपए। एलपीजी 414 रुपए, अब है 903 रुपए। आटे की कीमत 10 केजी 210 रुपए, अब है 447 रुपए। और दूध की कीमत 39 रुपीस था, आज है 66 रुपीस।
तुअर की दाल 80 रुपए थी, आज है एक सौ अट्ठाईस रुपए। यानी आप किसी का भी दाम ले लो, मोदी के जमाने में हर चीज महंगी हो गई है और हर चीज महंगी होने के बाद गरीबों को क्या मिलने वाला है? और इनकी गारंटी कौन सी है? मैं बोला दाम बढ़ाने की गारंटी है, झूठ बोलने की गारंटी है, सत्य कभी नहीं बोले, सत्य से दूरी रहे हो। लेकिन हमने Congress पार्टी में सेंट्रल गवर्नमेंट में जब थे, हमने नरेगा स्कीम लाया, फूड सिक्योरिटी एक्ट लाया, फॉरेस्ट कंजर्वेटिव एक्ट लाया। उसी के साथ साथ जितने भी जो प्रोग्रेसिव एक्ट थे, कानून थे, उन कानूनों को हमने लागू किया। तुमने क्या किया? तुम सिर्फ ED, CBI, income tax, CVC, इनका इस्तेमाल करके सबको जेल में डालने का काम किया। ये लोग सिर्फ, जैसा कि हमारे अभी, आ, केजरीवाल ने कहा कि रसिया में चुनाव हो गए और बांग्लादेश में चुनाव हो गए, पाकिस्तान में चुनाव हो गए, ऐसा चुनाव करके मोदी जी भी यहाँ पर वही अपना प्रैक्टिस करना चाहते हैं। देखिए, यहाँ पर हिंदुस्तान की जनता पाकिस्तान के जैसे डेमोक्रेसी को कभी नहीं चाहेगी, चाहे वो कुछ भी हो, लड़ेंगे हम। बांग्लादेश का जैसा इलेक्शन हम नहीं होने देंगे, रसिया जैसा इलेक्शन हम नहीं होने देंगे। यहाँ की, यहाँ के लोग मजबूत है, थोड़ा वक्त देते हैं, थोड़ा वक्त के बाद अगर ठीक ढंग से नहीं चला, एक क्रांति यहां पर हो जाएगी। ये खास करके, खास करके हमने जो आज शपथ लिया, इस देश में संविधान बचाने का शपथ लिया है, इसको बचा के रहेंगे, हर कीमत पे बचाएंगे। ये संविधान सबके लिए है, सिर्फ रिजर्वेशन के लिए नहीं है। ये संविधान हमारे मूलभूत अधिकारों के लिए है। बोलने का अधिकार, लिखने का अधिकार, हमको जो काम करना चाहिए उसका अधिकार, हर चीजों का अधिकार इस किताब में है। इसको छीनना चाहते हैं।
मोदी जी, आप लाख कोशिश करो, आप कभी इसको छू नहीं सकते और आपकी आरएसएस भी इसको छू नहीं सकती। यह अपना दावा है जिसके लिए लोग लड़े, मरे, कुर्बानी दी और उन लोगों के सामने ही ये कॉन्स्टिट्यूशन आप बदल नहीं सकते। और कोई बदलने की कोशिश किया तो आप समझिए बीजे का, बीजेपी का नाम और निशाना नहीं रहेगा। और एक मैं खास बात बोलने जा रहा हूं, मोदी जी हमेशा क्यों रोते मुझे समझ में नहीं आता। वो बोले, परसों मैं सुना, और नॉमिनेशन भरने के बाद वो लोगों के सामने लोगों को संबोधित कर रहे थे भाषण। वो क्या बोले, मैं यहां नहीं आया, मुझे मां गंगा ने बुलाया, मां गंगा ने बुलाया इसीलिए मैं यहां पर आया हूं। अरे मां गंगा तो आपको कहीं से भी आशीर्वाद देती थी, वहीं से लड़ना था गांधीनगर से, वहां छोड़ के यहां आके मां गंगा बुलाई। ये, ये धार्मिक भावनाओं को बार-बार उठाना, उछालना, ये जो काम मोदी कर रहे हैं, ये हमारे इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट के खिलाफ है। लेकिन मोदी हमेशा रोते भी रहते हैं, बोलते भी रहते हैं, झगड़ा लगाते भी रहते हैं और उन्होंने इतने माहिर है कि जो बात उन्होंने एक दिन पहले बोले, दूसरे दिन अगर कोई पत्रकार पूछा, आजकल पत्रकारों से तो नहीं मिलते, एक-एक लोगों को बुलाते हैं, पहले ही वो रेडीमेड रहता है, वो रेडीमेड को वो अपने टीवी में डलवा देते हैं। आप देखे होंगे आप, every half an hour Modi ji का चेहरा दिखता है और मोदी जी का चेहरा दिखाते ही है हर टीवी में। और बाद में ये कहते हैं कि ये अपने मोदी जी का पॉपुलैरिटी बढ़ गया। क्या पॉपुलैरिटी बढ़ गया? तुमने तो देश को सत्यानाश किया, सबको बोले सबका साथ सबका विकास, लेकिन सबका साथ तो लिए, लेकिन सबको सत्यानाश कर दिए। यह मोदी की अवतार है। और मोदी सिर्फ उनको जो चाहते हैं उन्हीं को सपोर्ट करते हैं।
लोगों के लिए नहीं है, अमीरों के लिए, गरीबों के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया। हमने यही पूछा उनसे पार्लियामेंट में भी, बाहर भी, अरे भाई तुम्हारा काम बताओ, काम बता के वोट लो। उन्होंने कभी भी अपने काम नहीं बताए। एक बताया उन्होंने, मैं बुलेट ट्रेन लाऊंगा अहमदाबाद से लेकर मुंबई तक। आई बुलेट ट्रेन, एक लाख रुपए जापान से कर्जा लेकर लाया और बुलेट ट्रेन मैं दो साल में कंप्लीट करूंगा उन्होंने कहा। दो साल गए, आठ साल गए, दस साल गए, वो बुलेट ट्रेन कहाँ है दिख रही नहीं। खैर वो तो गरीबों के लिए भी नहीं है, इतनी महंगी है, सिर्फ अमीरों के लिए उन्होंने वो एक बुलेट ट्रेन का बताया था। तो ऐसे कई चीजें हैं कि मोदी जी अपने वक्त जो काम करने का वायदा किया था उन्होंने एक भी नहीं किया। मैं सुना जब मोदी जी की यहाँ पर रैली चल रही थी उस वक्त यहाँ पर एक होर्डिंग गिरी तेरह मई को, उसमें चौदह लोग मरे, चालीस से ज्यादा लोग घायल हो गए, दब गए नीचे। उन्होंने देखने के लिए भी वहां पर नहीं आया, वो यही मुंबई में थे। मैं पूछता हूं मोदी जी, गरीबों के लिए आपके पास यही हमदर्दी है? उनको देख भी नहीं सकते, पूछ भी नहीं सकते, जैसा मणिपुर में हो रहा है। मणिपुर में एक साल से भी ज्यादा लोग वहां पर अपने हकूक के लिए लड़ रहे हैं। बहुत से रेप हो गए, साठ हजार सत्तर हजार लोग अपना घर बार छोड़ के चले गए, लेकिन मोदी जी वहां नहीं गए। मोदी जी देश विदेश में फिरते रहे, चौदह दौरे विदेश में उन्होंने किया। और इलेक्शन के भाषण तो आप पूछो मत, इतने भाषण इलेक्शन के उन्होंने इस बार किया, दिल्ली से लेकर गली तक हर जगह जाना। भाइयों और बहनों, अपना ही बात करना, मैंने ये किया, मैंने वो किया। और हमारे को, हमारे शरद पवार साहब को भी उन्होंने इनवाइट करने की बात करी। उन्होंने ये कहा कि शरद पवार जी अब ये बुढ़ापे में क्यों Congress के तरफ जा रहे हैं। Uddhav Thackeray जी को भी वही कहा, ये लोग Uddhav Thackeray हो या शरद पवार जी हो, ये किसी के सामने झुकने वाले नहीं हैं। वो कट जाएंगे लेकिन झुकेंगे नहीं। तुम ऐसे लोगों के बारे में कोशिश कर रहे हो, हमको डिवाइड करने की कोशिश कर रहे हो, किसको नकली असली बोलकर तुम हमको डराने की कोशिश कर रहे हो। तो इसलिए बंधुओं, मैं ज़्यादा आपका वक्त न लेते हुए मैं यही कहूँगा, जो हमारे खास करके यहाँ के जो कोशिश कर्नाटक में हुई, हमारा वहाँ पर तोड़फोड़ हो गया, एक बार गिराए, गिराने के बाद हमका हमारी सरकार गिरने के बाद फिर इतने जोश में वहाँ Congress आ गई, 136 सीट लेकर बहुमत में आकर आज गारंटी दे रही। 5 गारंटी हमने जो कहा था वो हम दे रहे हैं। तेलंगाना में 6 गारंटी बोले हम दे रहे हैं। हिमाचल में बोले हम 5 गारंटी वो दे रहे हैं। हम ऐसी ही नहीं बोले, हम सब देखकर ही बोले हैं और उसका हमने अनुष्ठान में लाने की पूरी कोशिश की है। और ये जो कहते हैं वो कुछ भी करते नहीं, बार-बार बोलते रहते हैं। और एक बात यहाँ निकली कि मोदी जी के किसके लिए कोशिश कर रहे कि वो शाह के लिए करेंगे, क्योंकि 75 साल होने के बाद वो छोड़ देंगे और उसके बाद शाह आ जाएंगे। अरे शाह कहां से आते? हम मोदी को ही छोड़ रहे नहीं जगह, मोदी ही नहीं रहेगा तो शाह कहां से आएगा? मोदी इस बार 200 पार नहीं कर सकते और इंडिया गठबंधन 300 के पार हो जाता है। यह मैं, मैं हर जगह फिरा हूं, हर स्टेट गया हूं और हर स्टेट में अंडर करंट है और मोदी डर गए हैं और डर के भयका भयका हुए बातें कर रही है। कभी कुछ कहते हैं, कुछ, कुछ कहते हैं। तो इसलिए आप डरो मत, मोदी कुछ भी करने दो। अरे इस देश को तो आजादी हमारे लोगों ने दिलाई, सूली के इसमें फांसी पे चढ़े, बहुत से लोग स्कूल छोड़ दिए, कॉलेज छोड़कर इस देश को आजादी दिलाए। मोदी जी की कंट्रीब्यूशन क्या है, आरएसएस की कंट्रीब्यूशन क्या है? उन्होंने देश के लिए कुछ भी किए बिना सुबह से शाम तक Congress को गालियां देना। सुबह उठते ही राम का नाम कम लेते हैं, Congress का नाम ज्यादा लेते हैं।
Rahul Gandhi का, इंदिरा सोनिया गांधी का, यहाँ तक कि उन्होंने जवाहरलाल नेहरू को भी अपनी बातें सुनाते हैं, कड़वी बातें। तो ऐसे लोग देश बना सकते हैं। तो भाइयों, मैं आपको ज़्यादा और ज़्यादा बिठाने की यहाँ पर कोशिश नहीं करूँगा। तो मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूँगा कि इस देश के लोकतंत्र को बचाओ, संविधान को बचाओ। यही मैं बात आपके साथ बचाएंगे, संविधान को बचाएंगे, लोकतंत्र को बचाएंगे। और आखिरी मैं कहूंगा कि हमारे जो यहाँ पर के कैंडिडेट हैं, वर्षा गायकवाड़ जी, भूषण पाटिल, अरविंद सावंत जी, अनिल देसाई, संजय पाटिल, Shiv Sena, अमोल कीर्तिकर, ये सभी लोग इंडिया गठबंधन के शेर हैं। ये सभी लोग, ये सभी लोग ये मजबूत हमारे खंबे हैं। अगर किसी ने इसको तोड़ने की कोशिश की, वो तोड़ने का नहीं होगा और हम आगे बढ़ेंगे, आपके आशीर्वाद से चुन के आएंगे, फिर आपकी सेवा करेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय भीम, जय भीम। सबको धन्यवाद। जय महाराष्ट्र।
राष्ट्र राष्ट्रगीताने राष्ट्रगीताने राष्ट्रगीतासाठी सर्व.